हेलो दोस्तों, I am Pratyush and welcome back to our channel MATSAB by Studentkhabri, जहां हम बात करते हैं सिर्फ और सिर्फ आपकी यानी स्टूडेंट की। एज यू ऑल नो कि मैं लेकर आया हूं स्पेशल सीरीज DU के ऊपर, DU के ऊपर स्पेशली ऑन CUET, कि DU में कितने कॉलेजेस हैं, कितने कोर्सेज हैं, वहां आपको एडमिशन कैसे मिलेगा, क्या क्राइटेरिया है, क्या सीट मैट्रिक्स है, क्या कट ऑफ एक्सपेक्टेड है इस साल के लिए, एंड लेटेस्ट न्यूज पूरी DUT, DU for CUET के रिगार्डिंग आपको मिलेगी सिर्फ और सिर्फ मेरे साथ इसी चैनल पर। तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब पहले कर लो एंड बेल आइकन याद से दबा देना कि जैसे कोई मेरी वीडियो यहाँ पर आए सबसे पहले आप ही देखो वीडियो। तो आज मैं बात कर रहा हूँ DU के एडमिशन प्रोसेस के ऊपर। एडमिशन प्रोसेस कब आएगा? पहले आपने CUET का एग्जाम दिया, एग्जाम के बाद आपका रिजल्ट आया, रिजल्ट के बाद हर कॉलेज अपना काउंसलिंग का पोर्टल खोलेगा, ठीक है। तो आप काउंसलिंग का फॉर्म फिलअप करोगे, काउंसलिंग फॉर्म फिलअप करने के बाद आपका कट ऑफ आएगा, या कह लो आपकी मेरिट लिस्ट आएगी, ठीक है। अगर आप ये क्लियर कर रहे हो देन आप जाओगे वहां पे एडमिशन के लिए, एंड आप एडमिशन के लिए जाओगे, फीस भरोगे, फीस के बाद आपको वहां पे हो जाएगा अलॉटमेंट कि हाँ भाई ये सीट आपकी हो गई है। तो एडमिशन प्रोसेस आता है इन चार प्रोसेसिंग के बाद। इन चार प्रोसेस में CUET exam ऑलरेडी हो चुका है, रिजल्ट आ चुका है, काउंसलिंग DU की ऑलरेडी पोर्टल लाइव हो चुका है, आप वहां से फॉर्म भर सकते हो। कट ऑफ जल्द ही आ जाएगा, जैसे आएगा हम सबसे पहले आपको इन्फॉर्म कर देंगे, एंड कट ऑफ के जैसे ही आ जाएगा आपको डिसाइड कर पाओगे आप मेरिट लिस्ट के ऊपर कि हाँ यार क्या आपको एडमिशन इस कॉलेज में मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा, and then you will move forward with last step of admission. तो आइए बात करते हैं एडमिशन प्रोसीजर या एडमिशन प्रोसेस के ऊपर। पहले हम बात कर रहे हैं Merit Based Admission, ठीक है। DU में कितनी सीट है अपनी? सत्तर हजार सीट्स, ठीक है, सेवेंटी थाउजेंड सीट्स पे DU इंटेक करेगा अब स्टूडेंट्स को थ्रू CUET, ठीक है। DU के पास अपने पास है सत्तर हजार सीट, इनमें से यार आपको अपने लिए एक सीट तो रुकवानी ही है कि भाई एक सीट पे आपका हक है। और सत्तर हजार सीट्स हैं अराउंड नब्बे कॉलेजेस में, ठीक है। तो कौन सा कॉलेज, नब्बे कॉलेज है, कुछ तो होगा, टॉप पे कौन सा है, लीस्ट पे कौन सा है, क्या आरओआई है, उन सब के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा, वीडियोस लाऊंगा आपके लिए जिसमें हम बात करेंगे कॉलेजेस के ओवरव्यू के ऊपर, ठीक है। चलो back to merit based admission. एक और चीज, DU कोर्सेज में दो तरीके से एडमिशन ले रहा है, ठीक है। एक merit based admission that is through CUET and एक Entrance Based Admission, ठीक है, एक एंट्रेंस एग्जाम होगा उसका। तो दो तरीके से DU ले रहा है आपने कोर्सेज के लिए एडमिशंस का इंटेक। सबसे पहले कैंडिडेट को रजिस्टर करना है एडमिशन के लिए। The application will be filled through online process, ठीक है, आपको रजिस्ट्रेशन करना है अपना। देन कट ऑफ आएगा, रजिस्ट्रेशन वही करना है अपना काउंसलिंग फॉर्म वाला, ठीक है। देन कट ऑफ आएगा on the registration, after the registration process, and candidates can check the cutoff through the centralized admission web portal. जो CSAS portal है ना अपना DU का, उसमें DU अपना डाल देगा कि भाई ये कट ऑफ गया इस कॉलेज का या इस कोर्स का, तो उस कट ऑफ से you can get an idea कि आपको वहां पे एडमिशन मिलेगा या नहीं मिलेगा।
उसके बाद कैंडिडेट्स जिसने स्कोर किया है मार्क्स कट ऑफ के अराउंड या कट ऑफ क्लियर कर लिया है, मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ रहा है, then you can opt for an admission. कैसे? आपको अपने रजिस्टर्ड अकाउंट से लॉगिन करना है उनके सी एस एस पोर्टल में and then you can opt for it. Next step क्या होगा इसमें, आपको अपना प्रेफरेंस सेलेक्ट करना है। आप कट ऑफ आपने क्लियर करी है, मेरिट लिस्ट में आप आ चुके हो, उसके बाद आपको प्रेफरेंस सेट करना है कि प्रेफरेंस मतलब कॉलेज कौन से आपको चाहिए है एंड उस कॉलेज में कौन सा आपको कोर्स लेना है, ठीक है। इसको कहते हैं लोग प्रेफरेंस। इसमें भी हम आपकी हेल्प करेंगे in choice filling. In short बताया जाए तो प्रेफरेंस के बाद आपका एडमिशन फॉर्म जनरेट होगा, ठीक है। अगर आपको स्लॉट अलॉट हो गई वो सीट कॉलेज में, उसके बाद आपको अपना एडमिशन फॉर्म लेके जाना है रिस्पेक्टिव कॉलेज के अंदर, ठीक है। देन कॉलेज की अथॉरिटी है वो डॉक्यूमेंट्स आपकी वेरीफाई करेगी एंड आपका यूजी एडमिशन पोर्टल पे अप्रूव करेगी एडमिशन। अब डॉक्यूमेंट्स क्या हैं, जब हम लोग काउंसलिंग फॉर्म भर रहे थे, काउंसलिंग फॉर्म से याद आया, काउंसलिंग फॉर्म की मैंने पूरी वीडियो बनाई है डीयू की, जिसमें मैंने आपको बताया है from the registration till the payment. तो आपको वीडियो देखनी हो, पार्ट वन पार्ट टू में है, इसी चैनल पर है, जाओ स्क्रॉल करो, आपको वीडियो मिल जाएगी मेरी। काउंसलिंग फॉर्म में डीयू ने हमसे मांगे दो डॉक्यूमेंट्स, एक टेंथ की मार्कशीट की फोटोकॉपी और एक ट्वेल्थ की फोटोकॉपी। अब एडमिशन फॉर्म में वो क्या डॉक्यूमेंट्स मांगती है वो बता देंगे आपको जैसे ही एडमिशन फॉर्म यहाँ का लाइव हो जाएगा, ठीक है। तो टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट है, तो आपको ये डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है कॉलेज में एंड कॉलेज की अथॉरिटी होगी वो वेरीफाई करेगी। सबमिट नहीं करना आपको ओरिजिनल मार्कशीट अपनी, सिर्फ टीसी और माइग्रेशन सबमिट होता है, उसके अलावा ओरिजिनल कुछ सबमिट नहीं होता कॉलेज के अंदर, ठीक है। ये बस वेरिफिकेशन के लिए होगा कि जो आपने डॉक्यूमेंट सबमिट करे हैं फोटोकॉपी वाले, सेल्फ अटेस्टेड वाले, वो सही है या नहीं है, कुछ फॉर्जिंग तो नहीं करी किसी ने, वो चेक होगा। Then after the approval of admission candidate को जाना है दोबारा अपने उसी पोर्टल पे अकाउंट से रजिस्टर किया था उसी जाओ, लॉगिन करो एंड एडमिशन फीस भरनी है अपना एडमिशन कंफर्म करने के लिए उस कॉलेज के अंदर। तो ये हमने बात कर लिया पूरा Merit Based Admission की। अब हम बात करते हैं Entrance Based Admission, ठीक है। Entrance Based Admission DU का खुद का होता है कि एंट्रेंस एग्जाम, तो उसके क्या प्रोसीजर है या आपको उसका थ्रू एडमिशन कैसे मिलेगा डीयू में, आइए वो समझते हैं। जैसे रिजल्ट अनाउंस हो गया, आपकी admission list will be publish online mode, ठीक है। एडमिशन कह लो या मेरिट लिस्ट कह लो, वो आ जाएगी पोर्टल पे, आपको वो देखना है, ठीक है। Then the allotment of seats admission list will be done as per the rank and availability of seats in that college. Seats allot होंगी आपके जो मार्क्स आए हैं उनके एंट्रेंस टेस्ट में उसके बेसिस पर, साथ में उस कॉलेज में कितनी सीट्स हैं उसके ध्यान में रखते हुए। Then candidates who have allotted seats through the admission list will be required to take printout, ठीक है। आपको एडमिशन फॉर्म का प्रिंट आउट लेके जाना है, आपको अगर सीट अलॉट हो गई है, एंड एडमिशन फॉर्म के साथ आपको डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं ओरिजिनल और फोटोकॉपी साथ में, क्योंकि वहां की अथॉरिटी जो है वो वेरीफाई करेगी। And after the verification the admission will be approved from the respective college. उसके बाद कैंडिडेट को जाना है दोबारा अपने पोर्टल पर एंड एडमिशन फीस पे करनी है थ्रू देयर ऑनलाइन पोर्टल।
और जो कैंडिडेट्स रिपोर्ट नहीं करेंगे कॉलेज में after the allotment, they will not be considered for further admission rounds, ठीक है। याद रखना, अगर आपका कॉलेज अलॉट हो गया है और अगर आपने कॉलेज रिपोर्ट नहीं किया या ज्वाइन नहीं किया तो अलॉटमेंट के बाद अगर आप सोच रहे हो कि आगे बैठ पाओगे, आपको कोई और कॉलेज मिल जाए, वो नहीं मिलेगा, ठीक है। As mentioned on the prescribed timing, they cannot be considered for further admission rounds, ठीक है। तो इस चीज का बहुत ध्यान रखना। तो जो चॉइस फिलिंग करो बहुत ध्यान से करना, हमारी वीडियोस देख लेना कि हमारी वीडियोस आपकी हेल्प करेंगी कौन से प्रेफरेंस पे आपको क्या कॉलेज रखना है, क्या कोर्स रखना है, कैसा कॉलेज आपको मिल सकता है, उस सब के बारे में। तो हमने आज बात करी है दो चीजों के ऊपर, एक Merit Based Admission और एक Entrance Based Admission, ठीक है। तो Merit Based क्या था हमारा, जिसमें मेरिट लिस्ट आई हुई है from CUET entrance based for through entrance test DU का हुआ है। तो stay tuned with Our Channel, क्योंकि हम इसमें बहुत चीजें लाने वाले हैं आपके लिए जो आपके लिए बहुत फायदेमंद होगी। So stay tuned and comment याद से कर देना अगर अच्छी लगी मेरी वीडियो।